तो चलिए आज कुछ क्वेश्चन कवर करेंगे बच्चों हम अपने हेल्थ के सेक्शन से। तो सारे क्वेश्चंस को आप अच्छे से सुनेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में पूछ रहे हैं, देखिए it takes dash to keep your mind alert. क्या लगता है हमारे माइंड को अलर्ट करने के लिए किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है? एनर्जी, प्रोटीन, कार्बन डाइऑक्साइड या विटामिन्स। आंसर है बच्चों इसका ऑप्शन ए, एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है हमारे माइंड को अलर्ट रखने के लिए। तो जैसे देखिए एनर्जी हर जगह रिक्वायरमेंट होती है एनर्जी की, हर तरह के काम करने के लिए। इस तरह हमारे ब्रेन को भी एनर्जी की अगर प्रॉपर एनर्जी रहेगी, अगर आप फिट हैं तो आपका ब्रेन जो है वो कंसंट्रेट कर पाएगा किसी चीज़ पे। अगर आप थके हुए हैं तो आपका ब्रेन कंसंट्रेट ही नहीं कर पाएगा, इसका मतलब एनर्जी आप में कम है। तो डायरेक्टली रिलेटेड होती है देखिए हमारी मेंटल अलर्टनेस, हमारी बॉडी की एनर्जी कितनी है हमारे पास, हम कितने एक्टिव हैं। तो आंसर था बच्चों इसका ऑप्शन ए एनर्जी। नेक्स्ट पूछ रहे हैं देखिए न्यूट्रिएंट ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो कि फूड में पाए जाते हैं और जो कि आपकी बॉडी को हेल्प करते हैं ग्रो एंड डेवलप होने में। तो दो ऑप्शन दिए हैं बच्चों, ट्रू एंड फॉल्स। आंसर इसका ऑप्शन ए ट्रू। तो देखिए ये बिल्कुल सही बात है, न्यूट्रिएंट्स जो है ये ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो हमारे फूड में पाए जाते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए। ये जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं देखिए इस तरह के न्यूट्रिएंट हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। जितने भी हमारे बॉडी के फंक्शंस हम कैरी आउट करते हैं अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, उनमें बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं इस तरह के न्यूट्रिएंट्स। अगर हम खाते हैं अपनी डाइट में, जो भी हमारी बॉडी की रिपेयर एंड मेंटेनेंस वगैरह होती है हमारे टिश्यूज़ की, उसमें बहुत ज़्यादा काम आते हैं इस तरह के न्यूट्रिएंट्स। तो इसीलिए इसका आंसर था कि न्यूट्रिएंट्स एक्चुअल में हेल्प करते हैं हमारी बॉडी को ग्रो एंड डेवलप करवाने में। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहे हैं आपसे, देखिए हमारी skin, nails, hair, muscle, internal organ और इवन हमारे ब्रेन में भी किसी तरह का कोई प्रोटीन प्रेजेंट नहीं होता है बच्चों। क्या क्वेश्चन ये आपसे पूछ रहे हैं। ऑप्शन में दिए गए देखिए ट्रू या फॉल्स, तो आंसर है इसका ऑप्शन बी। ये बिल्कुल ही फॉल्स स्टेटमेंट है क्योंकि हमारी बॉडी के देखिए सारे ही ऑर्गेन्स जो होते हैं, इंटरनल ऑर्गेन्स की आप बात कर लें, स्किन की बात कर लें, नेल्स की बात कर लें, सब में कुछ ना कुछ मात्रा में प्रोटीन प्रेजेंट होता है। प्रोटीन बहुत ही एसेंशियल कॉम्पोनेंट होता है हमारी बॉडी का। बिल्डिंग ब्लॉक्स, बॉडी के जितनी भी रिपेयर वर्क होता है वो सब प्रोटीन के द्वारा ही होता है। इसलिए देखिए बोला जाता है कि डाइट में भी आप अच्छा सा प्रोटीन लें। सारे न्यूट्रिएंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, बट प्रोटीन की उसमें सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। इस तरह के रिपेयर वर्क करने के लिए स्ट्रक्चर, फंक्शन एंड रिपेयर करता है हमारी बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स का। इंटरनल ऑर्गन्स की बात करें तो देखिए लिवर में, किडनी में और हार्ट में बहुत अच्छे से प्रोटीन प्रेजेंट होता है और तभी वो अच्छे से वर्क कर पाते हैं। और इवन देखिए ब्रेन तक में प्रेजेंट होता है प्रोटीन, जिसके द्वारा हमारा ब्रेन जो है एनर्जी ले पाता है प्रोटीन से और अपना जो नॉर्मल रोज़मर्रा के हम काम कर पाते हैं वो इसी प्रोटीन के कारण ही होते हैं। तो देखिए आंसर था इसका ऑप्शन बी, फॉल्स स्टेटमेंट है ये। ना देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछ रहे हैं विटामिन डी को इसमें से किस नाम से जाना जाता है, किस और नाम से जाना जाता है? Sleepy vitamin, dorky vitamin, sunshine vitamin या डार्क विटामिन। तो बच्चों आंसर है इसका ऑप्शन सी।
सनशाइन विटामिन के नाम से जाना जाता है विटामिन डी को। ये बहुत सारे बच्चों को पता भी होगा, बट देखिए इस क्वेश्चन में हम आपको बताएंगे कि क्यों इसको सनशाइन विटामिन कहा जाता है, किस तरह से ये हमारी बॉडी में विटामिन डी बनाता है, सनलाइट जो है वो किस तरह से विटामिन डी बनाती है। तो देखिए ये विटामिन डी जो है इसको सनशाइन विटामिन कहा जाता है क्योंकि हमारी बॉडी प्रोड्यूस करती है इस तरह का विटामिन, हमारी खुद की बॉडी प्रोड्यूस करती है जब हमारी बॉडी सनलाइट के एक्सपोजर में आती है। जब देखिए हमारी बॉडी सनलाइट के एक्सपोजर में आती है तो हमारी बॉडी में एक तरह का केमिकल रिएक्शन होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो हमारी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल प्रेजेंट होता है वो इस सनलाइट की मदद से कन्वर्ट हो जाता है विटामिन डी में। और फिर ये विटामिन डी जो है बहुत ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करती है बहुत सारी चीज़ों को हमारी बॉडी में मेंटेन करने की, जैसे healthy bones, healthy teeth maintain रहते हैं इन विटामिन डी के कारण। हमारे इम्यून फंक्शन में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, हमारी इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करती है, रेगुलेट करने का, हमारे मूड को रेगुलेट करने का काम करती है। इसीलिए हम कहते हैं कि जब भी किसी तरह का कोई पर्सन जो है वो परेशान हो तो उसको आउटसाइड एक्सपोजर ज़रूर लेना चाहिए, सनलाइट में ज़रूर जाना चाहिए, क्योंकि सनलाइट डायरेक्टली रिलेटेड होती है। देखिए इस तरह के केमिकल रिएक्शंस करवाने के हमारी बॉडी में ऑटोमेटिकली विटामिन डी प्रोड्यूस हो जाता है, किसी भी तरह का सप्लीमेंट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसलिए बच्चों आंसर था इसका ऑप्शन सी, विटामिन डी को जाना जाता है सनशाइन विटामिन के नाम से भी। ना देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहे हैं आपसे, इनमें से कौन सा पार्ट ऑफ द बॉडी या इनडायरेक्टली आपसे पूछ रहे हैं कौन सा सिस्टम है हमारी बॉडी का जिसमें सारे ही ऑर्गेन्स जो हैं वो साथ में काम करते हैं और ये सारे ऑर्गेन जो हैं ये फूड को ऐसी फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं जिसका यूज़ हमारी बॉडी करती है एनर्जी वगैरह को प्रोड्यूस करने के लिए। तो डिफरेंट सिस्टम दिए हैं, देखिए digestive system, digestive juices, oesophagus या नर्वस सिस्टम। आंसर है बच्चों इसका ऑप्शन ए डाइजेस्टिव सिस्टम, ये सारे ही काम करता है। देखिए हमारे जब भी हम कोई खाना खाते हैं, कोई भी फूड आइटम खाते हैं, तो वो क्या करता है, ब्रेक डाउन करता है फूड को स्मॉलर मॉलिक्यूल्स में, और ये स्मॉलर मॉलिक्यूल्स फिर एब्जॉर्ब होते हैं हमारी बॉडी में और फिर इस, इसी के कारण डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह इसका होता है, हमारी बॉडी में एनर्जी मिलती है। अब डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो अलग-अलग ऑर्गन्स होते हैं जो कि इसमें इन्वॉल्व रहते हैं, जैसे हमारा mouth, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine, और कुछ एक्सेसरी ऑर्गन्स भी होते हैं। एक्सेसरी ऑर्गन्स जो कि सपोर्टिंग ऑर्गन्स होते हैं, जो कुछ तरह के डाइजेस्टिव जूस वगैरह सेक्रीट करते हैं। तो ये एक्सेसरी ऑर्गन की अगर हम बात करें तो लीवर होता है, गॉल ब्लैडर एंड पेनक्रियास होते हैं, इस तरह के ऑर्गन जो कि Support करते हैं डाइजेशन को। तो डाइजेस्टिव सिस्टम ही देखिए एक, एक साथ काम करता है, डाइजेस्टिव जूस वगैरह प्रोड्यूस करता है, जिससे कि फूड जो है उसको वो ब्रेक डाउन हो पाए, टूट पाए छोटे मॉलिक्यूल्स में, और फिर अल्टीमेटली एनर्जी मिल पाए हमारी बॉडी को जो भी हम खाना खा रहे हैं उससे। तो बच्चों आंसर था इसका option A digestive system. Next आपसे पूछना, देखिए ऐसे सब्सटेंस जो कि पाए जाते हैं हमारे फूड आइटम्स में, हेल्प करते हैं हमारी बॉडी को ग्रो एंड डेवलप करने में, तो कौन से सब्सटेंस होते हैं बच्चों? वो प्रोटीन्स होते हैं, फाइबर होते हैं, कैल्शियम होते हैं या न्यूट्रिएंट्स होते हैं। तो आंसर है इसका ऑप्शन डी, देखिए ये जितनी भी चीज़ें हमने अभी देखी ये सारे ही न्यूट्रिएंट्स की कैटेगरी में आते हैं। न्यूट्रिएंट्स ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो कि हमारे जो भी खाने पीने की चीज़ें होती हैं उनमें पाए जाते हैं, जो हेल्दी चीज़ें होती हैं उनमें पाए जाते हैं और एसेंशियल होते हैं ये हमारी बॉडी की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए। क्या किस तरह से काम करते हैं तो हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, हमारे मेटाबॉलिज्म को Support करते हैं और जो भी हमारी मेंटेनेंस एंड रिपेयर का काम होता है हमारे टिश्यूज़ वगैरह का, तो वो सारे ही काम करते हैं न्यूट्रिएंट्स, जिनमें सब कुछ आता है। देखिए carbohydrate, proteins, fats, vitamins, minerals, ये सभी को मिला के बोला जाता है न्यूट्रिएंट्स। प्रोटीन जो है देखिए ये भी एक तरह का न्यूट्रिएंट है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट होता है कि प्रोटीन तो बिल्कुल अलग होता है, बट ऐसा नहीं है, ये भी न्यूट्रिएंट है। और बाकी सारी चीज़ें जो आप देख रहे हैं फाइबर्स एंड कैल्शियम, ये भी स्पेसिफिक टाइप के न्यूट्रिएंट है। तो इसका करेक्ट आंसर था कि ये सारे ही जो हैं बच्चों जो हमने डिस्कस किए अभी, ये सभी हैं न्यूट्रिएंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए इनमें से कौन से ऑर्गेन्स पार्ट है हमारे ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम के। अब देखिए डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेन्स आपको दिए गए हैं, oesophagus, small intestine, large intestine, heart, lung, stomach and anus. तो इसमें आंसर देखिए बहुत सारे हैं, जैसे oesophagus, small intestine, large intestine, stomach, anus, ये सारे ही पार्ट हैं हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के। अब देखिए ये सारे ही ऑर्गन जो अभी हमने डिस्कस किए ये सारे ही साथ में काम करते हैं, वर्क टुगेदर होता है इनका, जिसके कारण जो भी हमारे फूड से एनर्जी वगैरह है वो हमें अच्छे से मिल पाए। इसोफेगस जो है देखिए ये रिस्पॉन्सिबल होता है फूड को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। माउथ में जब भी हम कोई फूड खाते हैं अपने माउथ के थ्रू तो वो हमारे स्टमक तक पहुंचाने का काम करता है एसोफेगस। स्टमक क्या करता है, फर्दर ब्रेक डाउन कर देता है फूड को अपने डाइजेस्टिव एंजाइम और एसिड की मदद से। फिर ये डाइजेस्टिव फूड जो है ये जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में और यहीं पर होता है सारा ही digestion and absorption of nutrition, nutrient जितने भी प्रेजेंट है किसी भी फूड आइटम में, तो वो उनका एब्जॉर्प्शन का काम होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। फाइनली लार्ज इंटेस्टाइन जो है वो एब्जॉर्ब करता है वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट को, और जो रिमेनिंग अनडाइजेस्टिव फूड होता है वो एलिमिनेट हो जाता है एनएस के थ्रू। तो ये पूरी ही प्रोसेस होती है देखिए डाइजेशन की, जो कि अभी हमने आपसे डिस्कस की।
सो बच्चों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को Subscribe ज़रूर कर लें। इसी तरह से हमें अपना Support दिखाते रहें। Thanks for watching.